पाकिस्तानी एक्ट्रेस साहिबा अफजल ने फिल्म इंडस्ट्री में बहुत नाम कमाया और पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में टॉप की एक्ट्रेसेस में शुमार रही। उन्होंने अपने लगभग 30 साल के करियर में कई सुपरहिट फिल्में दी। उन्होंने पाकिस्तान और फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं को गर्वित किया, लेकिन एक बयान ने उनकी पूरी इमेज को ही बदल कर रख दिया है। खुद महिला होते हुए उन्होंने एक ऐसा बयान दिया है जिसके चलते वे ट्रोल हो गई हैं। उन्होंने बेटियों को बोझ बताया है। साहिबा अफजल और उनके एक्टर पति अफजल खान अपने बेटों संग हाल में एक शो गुड मॉर्निंग पाकिस्तान का हिस्सा बने थे। उन्होंने बेटों की तरफदारी करते हुए बेटियों के लिए बेतुका बयान दे दिया। साहिबा अफजल ने खुद एक औरत होते हुए कहा कि वह कभी भी बेटियां नहीं चाहती थी। उन्होंने खुद को लकी बताया कि उनकी कोई बेटी नहीं है। हालांकि साहिबा के पति अफजल खान ने मामले को संभालने की कोशिश करते हुए कहा कि जब वह अपने कुलीग शान शाहिद और सऊद यूसुफ की उनकी बेटियों संग बॉन्डिंग देखते हैं तो उन्हें एक बेटी की चाह जरूर होती है। लेकिन साहिबा अफजल यही नहीं रुकी। उन्होंने कहा कि मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी हो, क्योंकि पूरी दुनिया में महिलाओं को अपनी पसंद चुनने की आज़ादी नहीं है। वह अपनी किस्मत को लेकर डरती हैं। साहिबा अफजल ने कहा, मैं अल्लाह की एहसानमंद हूँ कि उन्होंने मुझे बेटे दिए, बेटी नहीं। बेटियों को ज़्यादा प्रेशर होता है, वह अपनी ज़िंदगी को अपने तरीके से नहीं जी पाती। आपको बता दें कि साहिबा अफजल लाहौर में रहती हैं और पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम है। साल 1992 में उन्होंने फिल्म मोहब्बत के सौदागर से अपने करियर की शुरुआत की थी। तो वहीं साहिबा की पहली सुपरहिट फिल्म हीरो थी। इस फिल्म में वो जॉन रैम्बो के अपोजिट थी। बाद में उन्होंने जॉन रैम्बो से शादी कर ली। जॉन रैम्बो ने अपना नाम अफजल खान कर लिया।